हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C by first study पर। आइए स्टार्ट करते हैं और आज इस क्लास में आप सभी के लिए 7 अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न हमारे पास भेजे हैं मयंक मिश्रा, योगेश मिश्रा बस्ती से, हिमानी गुप्ता, विकास कुमार बदायूं से, रोहित राजपूत हरदोई से और अवनीश गोंडा से। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें प्रश्न भेजे हैं और आप लोग भी जब भी आपका एग्जाम हो अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें ताकि उन प्रश्नों को हम अपनी क्लास में शामिल कर पाएँ। तो एक बार जो भी बच्चे आ चुके हैं सभी क्लास को शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, जिन बच्चों का ट्रिपल सी का एग्जाम नवंबर में होने वाला है तो आप सभी हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर triple C November chapter wise crash course को एनरोल कर सकते हैं। यहाँ इस कोर्स में आपको काफ़ी कुछ पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पर सभी क्लास आपको चैप्टर वाइज कराए जाएंगे, साथ में यहाँ पर Libreoffice की शॉर्टकट की और दूसरा यहाँ पर आपका Libreoffice का कंप्लीट आपका मेनू यानी कि Libreoffice राइटर, कैल्क और इम्प्रेस में जो भी इंपॉर्टेंट मेनू हैं उनके बारे में पूरा कंप्लीट आपको थ्योरी भी पढ़ने को मिलेगा। यानी कि यहाँ पर Libreoffice की थ्योरी भी आपको कराई जाएगी, साथ में जो इंपॉर्टेंट मोबाइल एप्लीकेशन है उनके बारे में आपको बताया जाएगा, सभी शॉर्टकट की के बारे में आपको बताया जाएगा। और इसकी और ज़्यादा जानकारी लेने के लिए इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आपको गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करना है triple C WiFi study और वहाँ से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। वहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी इस बैच में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पर क्लास आपके लिए कंटिन्यू होते हैं जिसका समय होता है 9 पी एम पर, तो 9 पी एम पर क्लास आपको यहाँ पर मिलती है। और ये बैच कंप्लीट होने के बाद आप छः माह तक क्लास कर सकते हैं। मीन्स इस बैच की जो वैलिडिटी है वो आपकी सिक्स मंथ की होगी, ठीक है। और इस बैच को आप तीन सौ उनचास रुपये में अभी एनरोल कर सकते हैं, ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप सभी को फ्री अपडेटेड ई बुक भी प्रोवाइड की जाएगी, यानी कि इसी बैच में आपको ई बुक भी प्रोवाइड की जाएगी। और यहाँ पर दो ई बुक आपको मिलेंगी, एक पंद्रह सौ एम सी क्यूज की, दूसरा जो चैप्टर वाइज ई बुक है वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। बाकी जितने भी क्लास यहाँ पर होंगे प्रत्येक क्लास का पीडीएफ भी आपके लिए अवेलेबल रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और यहाँ पर बताना है पासवर्ड और ओटीपी दूसरों को शेयर करना प्राइवेसी को मजबूत करना है। इसका जवाब करना है ट्रू फॉल्स में आपको बताना है। सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जिनका भी आगे एग्जाम होने वाला है। पूरा क्लास आपको अच्छे से करना है। पहला प्रश्न आपके सामने है, पासवर्ड और ओटीपी दूसरों को शेयर करना प्राइवेसी को मजबूत करता है। तो ये तो हो जाएगा फॉल्स, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, फॉल्स होगा। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, स्विफ्ट की फुल फॉर्म क्या होती है?
स्विफ्ट की फुल फॉर्म क्या होती है? कल की क्लास में हमने आपको बताया था, जब भी आप किसी को किसी विदेश में पैसा अगर भेजना चाहते हैं किसी के पास या विदेश से पैसा आप अपने पास मंगाना चाहते हैं तो स्विफ्ट कोड की आवश्यकता पड़ती है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Society for world wide interbank financial telecommunication. Option number A आपका यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बताना है, क्या ब्लॉगर ब्लॉगिंग से धन कमा सकते हैं? ब्लॉगर ब्लॉगिंग से धन कमा सकते हैं? ट्रू फॉल्स में जवाब करना है। तो यहाँ पर जवाब होगा ट्रू, बिल्कुल कमा सकते हैं, ऑप्शन पहला सही होगा। आपको बताना है which of the following is not a example of instant messaging. इसमें से कौन सा इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल नहीं है? टेलीग्राम, व्हाट्सएप, मैसेंजर या लिनक्स। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, निम्न में कौन सा इंस्टेंट मैसेजिंग का एक एग्जाम्पल नहीं है, एक उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, लिनक्स आपका इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल नहीं है। बाकी टेलीग्राम, व्हाट्सएप, मैसेंजर ये सभी आपके कैसे हैं? इंस्टेंट मैसेजिंग के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव में बताना है Linux is not open source software. बताइएगा क्या होगा इसका जवाब? Linux is not open source software means Linux एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है। तो यहां पर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि आपको पता है लिनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, तो इसलिए हो जाएगा आपका फॉल्स। यहाँ पे लिखा है कि नहीं है, ओपन सोर्स नहीं है, बट ओपन सोर्स होता है, ये आपको ध्यान रखना है। आईएफएससी कोड में बैंक के नाम के लिए कितने डिजिट होते हैं? आपने देखा होगा जो आपका आईएफएससी कोड होता है, आईएफएससी कोड 11 डिजिट का होता है, जिसमें बैंक का नाम के लिए कितने डिजिट रखे जाते हैं? तो शुरुआत के जो चार डिजिट होते हैं वो आपके बैंक के नाम को दर्शाते हैं। शुरुआत के चार डिजिट बैंक के नाम को दर्शाते हैं, पांचवा जीरो होता है और लास्ट के छह डिजिट जो बचते हैं वो ब्रांच के नाम को दर्शाते हैं, मीन्स कौन सी ब्रांच है इसके बारे में वो बताते हैं। Which type of game is Pokemon? अब आपको बताना है पॉकमॉन किस प्रकार का गेम है, वर्चुअल, स्टैंडर्ड, रेसिंग या इसमें से कोई नहीं। पॉकमॉन एक गेम है, किस प्रकार का है? तो यह एक वर्चुअल गेम है, ऑप्शन पहला वर्चुअल गेम है, सभी को ध्यान रखना है। ईमेल स्टोरेज इज कॉल्ड, जो ईमेल का स्टोरेज होता है उसे क्या कहा जाता है? Email storage is called inbox, mail box, storage या आउटबॉक्स। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी को अच्छे से जवाब करना है और सारे क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सभी क्वेश्चन आपको पूरा अच्छे से तैयार करना है, ठीक है।
ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, मेल बॉक्स कहते हैं। ईमेल स्टोरेज को क्या कहा जाता है? मेल बॉक्स कहा जाता है। यदि एक सेल में A1 से A3 तक क्रमशः 1, 2, 3 दिए गए हैं तो equal count A1 colon A3 का परिणाम क्या होगा, बताइएगा। यहां पर दिया गया है कि अगर एक सेल के अंदर आप equal count A1 colon A3 लगाते हैं और A1 से A3 का जो मान है वो क्रमशः 1, 2, 3 दिया गया है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी? यानी कि काउंट फार्मूला क्या करेगा, काउंट करेगा। तो A1 से लेकर A3 के अंदर कितने आपने नंबर लिखे हैं उनको काउंट करेगा। तो A1 से A3 में आपने 1, 2, 3 लिख रखा है, यानी कि यहाँ पर तीन डिजिट हैं, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया। तो आंसर होगा आपका वी, यहाँ पर 3 हो जाएगा आपका राइट आंसर। वेब पेज में इमेज को कैसे लिखते हैं? वेब पेज में इमेज को कैसे लिखते हैं? यानी कि आप जब HTML में प्रोग्राम लिखते हैं किसी वेब पेज को बनाने के लिए, तो वहां पर इमेज को कैसे लिखा जाता है ये पूछा जा रहा है आपसे। IMG लिखते हैं, इमेजेज लिखते हैं, पिक लिखते हैं या फोटो लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 का जवाब करना है सभी को, जवाब क्या होगा बताइएगा। और जिन बच्चों ने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया प्लीज सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को देख पाएं। तो यहां पर हो जाएगा IMG, option number पहला सही जवाब है। आपको बताना है joystick is an example of input device, output device, storage device या इसमें से कोई नहीं। जॉयस्टिक आपके किस प्रकार का डिवाइस है, ये किसका एग्जाम्पल है? तो आप बोलेंगे सर इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। जॉयस्टिक आपका कैसा है, एक इनपुट डिवाइस होता है, ठीक है। आगे आपको बताना है HTTPS का पोर्ट नंबर कितना होता है। HTTPS का पोर्ट नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 443 होता है। HTTPS का पोर्ट नंबर 443 होता है। WWW का पूरा नाम क्या होता है? इसका फुल फॉर्म सभी को बताना है। WWW का पूरा नाम क्या होता है? World wide web worm. Option number पहला सभी को ध्यान रखना है, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म हो जाएगा। QR code में कुल कितने कैरेक्टर होते हैं? टोटल कैरेक्टर आपसे पूछे हैं, QR code में कुल कितने कैरेक्टर होते हैं? क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी 7089 कैरेक्टर होते हैं QR code में अधिकतम। WAP वैप का फुल फॉर्म क्या होता है? आपको बताना है वैप का पूरा नाम क्या होता है। कौन सा होगा सही जवाब?
तो यहाँ पर हो जाएगा wireless application protocol, option number B आपका राइट है, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल होता है। डी रैम एक प्रकार का रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है, कई बार हमने आपको पढ़ाया, कई बार बताया और आज के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न। डी रैम एक रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है, क्या होगा इसका जवाब? तो बिल्कुल सही है, डी रैम हमारा एक रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है, इसको रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। और जो आपका यस रैम होता है वो आपका स्टैटिक रैम होता है जिसको रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि यस रैम आपका नॉन रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है और डी रैम रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है। पेन ड्राइव में डाटा स्टोर करके रखने की लिमिट क्या होती है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पर बताना है पेन ड्राइव में आप डेटा स्टोर करके कब तक रख सकते हैं, इसकी लिमिट क्या है, मैक्सिमम कब तक आप रख सकते हैं, दो साल तक, पाँच साल तक, दस साल तक या आठ साल तक, कब तक आप डेटा यहाँ पर स्टोर करके रख सकते हैं बताइए। क्वेश्चन नंबर एटीन का जवाब करना है सभी बच्चों को, राइट आंसर क्या होगा? तो मैक्सिमम दस ईयर तक, दस वर्ष तक आप डेटा को सुरक्षित रख सकते हैं पेन ड्राइव में स्टोर करके, अगर आप इसे सुरक्षित रखते हैं तब, अदरवाइज कम भी होगा। मतलब दस साल तक फिर वो डेटा आपको हो सकता है कि वहां पर ना मिले, वो डेटा आपका आपको सही से ना मिल पाए, है ना। अगर आप सुरक्षित रखते हैं तो मैक्सिमम दस ईयर तक, दस वर्ष तक आप डेटा यहाँ पर स्टोर करके रख सकते हैं पेन ड्राइव में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर सी होगा आपका right answer. Which was the oldest bank of India? आपको बताना है भारत का सबसे पुराना बैंक कौन सा है, बताइएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा राइट होगा, सबसे पुराना बैंक कौन सा है? तो यहाँ पर bank of Bombay right answer है, बैंक ऑफ बॉम्बे आपका राइट आंसर है। अगर यहाँ पर बैंक ऑफ बॉम्बे ना दिया हो तो ध्यान रखना है बैंक ऑफ हिंदुस्तान फिर हो जाएगा आपका राइट आंसर। ये भारत का सबसे पुराना बैंक है, बट बैंक ऑफ बॉम्बे कर दिया है तो यही आपका जवाब होगा। जैसा कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ ओल्डेस्ट बैंक में सबसे जो पहला या सबसे पुराना जो बैंक है वो बैंक ऑफ बॉम्बे है। और ये कब, इसका जो स्थापना है वो कब हुई थी, तो सत्रह सौ बीस में इसकी स्थापना हुई थी। इसके बाद में फिर आया बैंक ऑफ हिंदुस्तान जिसकी स्थापना सत्रह सौ सत्तर में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बैंक ऑफ बॉम्बे ना दिया हो तो आपको सेकेंड वाला करना है बैंक ऑफ हिंदुस्तान। विंडोज ओएस एक मुफ्त ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज ओएस एक मुफ्त ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या होगा इसका right answer? False, option number B. Window आपका कैसा एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है, ना कि फ्री, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। चलिए आपको बताना है अली बाबा डॉट कॉम के फाउंडर कौन हैं। अली बाबा डॉट कॉम के फाउंडर सभी को बताने हैं, क्या होगा इसमें राइट आंसर? इक्कीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, जैक मा हैं अली बाबा के फाउंडर, ठीक है। ओएसआई मॉडल में कितनी लेयर होती हैं? ओएसआई मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं ये आपको बताना है।
ऑप्शन नंबर होगा सी। यहाँ पर ओएसआई मॉडल में सात लेयर होती हैं। ओएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है? ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होता है, ये ध्यान रखना है। आपको बताना है वर्ल्ड की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी आपको बतानी है। माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम, टीसीएस या एप्पल। तो सभी को ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, आईबीएम विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है। अगर आपसे पूछे भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है तो आंसर होगा टीसीएस। टीसीएस का मतलब होता है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और यहाँ आईबीएम का मतलब होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आपको फुल फॉर्म भी ध्यान रखनी है। आपको बताना है यस रैम की फुल फॉर्म क्या होती है। यस रैम की फुल फॉर्म पूछा गया था, इसका पूरा नाम सभी को बताना है। यस रैम का मतलब क्या होता है? ऑप्शन बी हो जाएगा static random access memory. Option number B होगा static random access memory. OTP कितने प्रकार का होता है? ओटीपी कितने प्रकार का होता है बताइएगा। ओटीपी कितने प्रकार का होता है? तो ओटीपी आपको ध्यान रखना है दो प्रकार का होता है। ओटीपी दो प्रकार का होता है, सभी को ध्यान रखना है, ठीक है। ईमेल के खोजकर्ता कौन है? ईमेल के खोजकर्ता कौन है? क्या होगा आपका सही जवाब? ईमेल के खोजकर्ता कौन है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, रे टॉमलिंसन ईमेल के खोजकर्ता या ईमेल के फाउंडर हैं। Equal sum two comma product five comma seven का रिजल्ट आप सभी को बताना, इसकी वैल्यू क्या होगी। ये प्रश्न काफी पॉपुलर हो गया है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए। सेम टू सेम ऐसा ही प्रश्न आ जाता है आपके एग्जाम में और कई बार ये पूछा गया प्रश्न है। तो इसका जवाब क्या होगा? 37 हो जाएगा। काफी सिंपल है, बस आपको पहले इसको सॉल्व करना है। प्रोडक्ट फाइव का सेवन, तो यहाँ पर प्रोडक्ट क्या करेगा? गुणा कर देगा, फाइव सेवन की मल्टीप्लाई कराओगे तो कितना होगा? 35 होगा। और इसमें आपको सम मतलब जोड़ देना है कितना? दो, तो हो जाएगा 37। और यहाँ पर आपको बताना है क्लाउड कंप्यूटिंग में कितने प्रकार के सर्विस मॉडल शामिल हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग में कितने प्रकार के सर्विस मॉडल शामिल हैं? दो, पांच, तीन या छह। तो राइट आंसर क्या होगा? तीन प्रकार के सर्विस मॉडल शामिल हैं। आपने नाम सुना होगा आई ए एस यानी कि infrastructure as a service, P A S यानी कि प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस और एस ए एस यानी कि सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। तो तीन प्रकार के यहाँ पर सर्विस मॉडल शामिल हैं क्लाउड कंप्यूटिंग में, आपको ध्यान रखना है। कौन सी केबल सबसे तेज एक्सेस प्रदान करती हैं? बताइए कौन सी केबल सबसे तेज एक्सेस प्रदान करती हैं? Optical fibre cable, coaxial cable, both यानी कि दोनों या इसमें से कोई नहीं। तो कौन से केबल सबसे तेज एक्सेस प्रदान करते हैं? ऑप्शन नंबर पहला ऑप्टिकल फाइबर केबल, सभी को ध्यान रखना है।
पेस्ट स्पेशल के लिए कौन सी शॉर्टकट की होती है? पेस्ट स्पेशल के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? क्या होगा इसमें जवाब? पेस्ट स्पेशल की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल शिफ्ट और बी। ये पेस्ट स्पेशल की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट और बी। अगर आपसे पूछें पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट की बताओ तो कंट्रोल अल्ट शिफ्ट और बी हो जाएगा। यहाँ पर अल्ट और बढ़ा देना है, केवल पेस्ट स्पेशल कंट्रोल शिफ्ट और वी. आर एस ए का फुल फॉर्म सभी को बताना है। आर एस ए का फुल फॉर्म क्या होता है? आर एस ए का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑप्शन नंबर पहला रिवेस्ट समीर एडलमैन, हमने आपको पहले भी बताया, ऑप्शन पहला करेक्ट होगा। थिसारस के लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? थिसारस की शॉर्टकट की सभी को बतानी है। 32 में कौन सा जवाब होगा? थिसारस की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल के साथ एफ नाइन, ऑप्शन नंबर पहला कंट्रोल एफ नाइन, ठीक है। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। जिन बच्चों का कल एग्जाम है, आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. I hope आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा होगा। और जो भी प्रश्न आपको आपके एग्जाम में याद रहें, अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें nine four five double two double nine four three six पर भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi at Gmail dot com पर। और अगर अभी तक आपने हमारे एंड्रॉइड एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, वहां पर आपको ट्रिपल सी वाईफाई सर्च करना है और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ट्रिपल सी नवंबर बैच एनरोल कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, बाय बाय।